सब्सक्राइब करें अगर आप 25 सेगमेंट में अगर आप लेने का सोच रहे हैं जिसमें कि आपको अच्छे लुक्स मिल जाए और कमपनी अच्छे फीचर्स भी ऑफर कर दे और इसका जो प्राइजिंग वो भी अच्छा रहे है तो इस वीडियो में आपके लिए काफी अच तो आज के इस वीडियो में हम डीटेल में बात करने वाले हैं यामां MT 125 के बारे में आप लोगा काफी जादा कमेंट्स आ रहा था इस बाइक को लेकर मेरे अपाची 125 वाले वीडियो में तो अगर आपने उसे नहीं देखा है तो आप उसे भी जाकर चेक कर सकते हैं मैंने बात किया हुए अपाची 125 के बारे में तो आज के इस वीडियो में हम आपको डीटेल में बताने वाले हैं कि क्या कुछ इस बाइक का प्राइजिंग रहने वाला और कब तक कि आपको इंडियन मार्केट्स में देखने को मिलने वाली है तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक का चांसे था नवंबर दिसंबर तक था इस एर में बड़ बात करते हैं तो फ्रेंट्स कोरोना वाइरस के करन जो बाइक लॉंचे थे वह काफी जादा डिले हो गया अभी इंटरनेशनल मार्केट में आप बात करते हैं यह बाइक काफी अच्छा सेल हो रही और काफी अच प्रेंट्ली बजाज ने भी अपनी प्लसर 125 स्प्लिट सीट को लांच कर दिया है बेसिक्स मॉडल में जिसके कंपणी ने जब बीस फोर में लांच किया था तो ज्यादा यूनिट्स उसका मतलब सेल नहीं हुआ था ज्यादा यूनिट्स कंपणी ने बनाया ही नहीं था त इसका की प्राइजिंग आपको फ्रेंट्स 1,60-65,000 रुपीज के अप्रॉक्स में देखने को मिल जाता है तो ऐसे में जो अगर आप बात करते हैं प्राइज गैप का तो काफी जादा है कहा 95,000 और कहा 1,60,000 रुपीज तो इसके बीच में एक जो गैप है उसे जल्दी फ् और फिगर्स की तो इसमें जो आपको 14.8 PS का देखने को मिल जाएगा तो अगर बात करें इसके सस्पेंशन के बारे में तो इसका जो इंटरनेशनल मॉडल है वहां पर यूजडी फोक्स सेल किया जाता है बड़ जैसे कि आप जानते हैं में आपको टेलिसकोपिक फोक्स मि प्रेंट में आपको 100 x 80 17 इंच का टायर मिलेगा और रेर में आपको 140 x 70 17 इंच का टायर कमपनी ओफर कर देगी आप करते हैं इसके सीट हैट के बारे में तो इसका पावर टू बेट रेशियो जो है वो भी काफी अच्छा रहने वाला है बात करते हैं इसके फ्यूल टैंक क एतर में इक बारे में तो इसमें आपको सेम 10 लीटर्स का फ्यूल टैंक देखने को मिल जाएगा और बात करते हैं इसके डिजाइनिंग के बारे में तो भी में उपको मायलेज उफर करने वाली और बात करते हैं इसके मिटर देखने को मिल रहा है सेम डिजिटल मिट्र कनसोल इसमें आपको देखने को मिल जाएंगा चैने यहाँ आपको टेल लॉइड़ी में देखने को मिलेगा 는 रहने वाला है और काफी यह चैसे में कंपणी आपको DRLS आफ़र करेगी जो कि सेम आपको MT15 में देखने को मिल जाता है बात करते हैं इसके color options के बारे में तो आपको तीन color options में देखने को मिल जाएगा ब्लू, black and white तो देखा यह तो color options काफी अच्छा आपको इसमें मिलने वाला है और बात करते हैं इसके top speed के बारे में तो इसका जो top speed है वो आपको 120 प्लस तक का top speed देखने को मिल जाएगा अब बात करते हैं इस बाइक के pricing के बारे में तो यह बारे में तो यह बारे में तो आपको on road 120 to 25,000 रुपीज के देखने को मिल जाएगा तो pricing wise यह काफी अच्छा competition देने वाला है 125 125cc में अधर बाइक को क्योंकि इसमें जो फीचर से वह आपको काफी जादा मिलने वाला है और काफी अच्छा looks के साथ आने वाली है तो यह perfect combination रहने वाला है looks mileage और features का तो आप इस बाइक का वेट कर रहे हैं तो अब बात करते हैं कि यह आपको कब तक देखने को मिल क्योंकि फ्रेंट्स यामा भी जल्दी अपनी 125cc सेग्मेंट की कुछ बाइक को launch करने वाली इंडियन मार्केट में तो हो सकता है क्योंकि यह जो बाइक है इंटरनेशनली भी सेल हो रही है तो काफी मतलब यामा के लिए असान होगा इस बाइक को इंडिया में सेल करना तो अब भी कमेंट सेक्शन में बताएं कि आप वेट कर रहे हैं इस बाइक का या नहीं और आपको इसका लुक्स कैसा लगता है तो फ्रेंट्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आयम सत्यम गुपता साइनिंग और आपको कुछ भी पूछना रहता है तो आप मुझे इंस्ट